डियर स्टूडेंट, आप सभी का AP study commerce and English Guruji channel में स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं अर्थव्यवस्था के प्रकार। अर्थव्यवस्था के प्रकार से बहुत सारे प्रश्न जो है परीक्षा में आते हैं और इससे किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं इसको जानना हमको ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो 2024 में जो प्रश्न आया था अर्थव्यवस्था के प्रकार से, वो था कि बाजार अर्थव्यवस्था और केंद्रीय अर्थव्यवस्था में अंतर स्पष्ट कीजिए। नीचे में आपको मैं दिखाता हूँ इसके बारे में जो आया था वो है ये देखिए, ये प्रश्न जो परीक्षा में पूछा गया था कि केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था और बाजार अर्थव्यवस्था में अंतर स्पष्ट कीजिए कोई चार। तो चार नंबर का ये प्रश्न पूछा गया था, केंद्रीय अर्थ योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था और बाजार अर्थव्यवस्था में अंतर। तो इस प्रकार के प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, ठीक है। इसको आपको ध्यान देने वाली बात है कि इसमें जो है इस इस टॉपिक में आपको बहुत सारे प्रश्न जो है देखने को मिलेंगे। कौन-कौन से जैसे कि प्रश्न मिलेंगे, तो सबसे पहले पूछे जाने वाले प्रश्न में पहला समाजवादी अर्थव्यवस्था की विशेषताएं। ये देखिए, समाजवादी अर्थव्यवस्था की विशेषताएं पूछ सकता है, समाजवादी अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, और मिश्रित अर्थव्यवस्था की विशेषताएं लिखिए, मिश्रित अर्थव्यवस्था और बाजार अर्थव्यवस्था में अंतर। और चौथा जो पूछ सकता है वो है मिश्रित अर्थव्यवस्था या समाजवादी अर्थव्यवस्था में अंतर। तो इस टाइप के जो प्रश्न हैं वो पूछते हैं, या फिर बाजार अर्थव्यवस्था और समाजवादी अर्थव्यवस्था में अंतर, जिसको हम केंद्रीय अर्थव्यवस्था के नाम से भी जानते हैं समाजवादी अर्थव्यवस्था को, ठीक है। तो अभी जो प्रश्न आया था वो इन दोनों को लेकर के आया था, बाजार अर्थव्यवस्था और समाजवादी अर्थव्यवस्था में अंतर को पूछा था। नाम को चेंज कर दिया। यहाँ पर देखिए केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था मतलब ये समाजवादी अर्थव्यवस्था, और यहाँ पर जो है ये बाजार अर्थव्यवस्था मतलब पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है, ये समाजवादी अर्थव्यवस्था है और ये पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है। चलिए एक एक करके हम बारी बारी से मैं आपको समझाता हूँ तो आपका डाउट सारा क्लियर होते जाएगा। सबसे पहले देखिए अर्थव्यवस्था के प्रकार में तीन प्रकार है, पहला पूंजीवादी, दूसरा समाजवादी और तीसरा मिश्रित। पूंजीवादी को हम बाजार अर्थव्यवस्था के नाम से जानते हैं और समाजवादी को केंद्रीय नियोजित या नियंत्रित अर्थव्यवस्था के नाम से। इसी को जो प्रश्न हम पूछा है उसको आप देखिए, इसमें क्या पूछा है, इस प्रश्न में जो पूछा है वह है केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था। तो इसको केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। केंद्रीय नियोजित या केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था भी अगर बोलेगा तो आपको समाजवादी अर्थव्यवस्था को ही ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये तीन प्रकार आप समझ गए, पूंजीवादी, समाजवादी और मिश्रित। ऐसे याद रखिएगा, पूंजीवादी को हम और क्या बोलते हैं, बाजार अर्थव्यवस्था के नाम से जानते हैं, और समाजवादी को हम केंद्रीय नियोजित या केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था के नाम से जानते हैं, ठीक है।
अब हम आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या होता है और इसकी विशेषताएं। पर प्रश्न भी परीक्षा में पूछा पूछा जाता है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं और उसकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था या बाजार अर्थव्यवस्था जिसमें आर्थिक क्रियाओं का नियंत्रण, प्रबंधन तथा निर्धारण बाजार शक्तियों के आधार पर हो, बाजार अर्थव्यवस्था कहलाती है। बस इतना आप मेन पॉइंट को आपको याद रखना है कि बाजार अर्थव्यवस्था क्या है या पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या है। तो इसमें क्या होता है, जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था या बाजार अर्थव्यवस्था है जिसमें आर्थिक क्रियाओं का नियंत्रण, आर्थिक क्रियाओं का नियंत्रण, प्रबंधन और निर्धारण बाजार शक्तियों के आधार पर हो, बाजार की शक्तियों के आधार पर होता है, उसे बाजार अर्थव्यवस्था या पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के नाम से जानते हैं। क्लियर हो गया होगा। इसमें अर्थव्यवस्था का संचालन कीमत तंत्र के आधार पर होता है, मतलब कीमत तंत्र के आधार पर, मतलब कीमत जो तय होता है उसके आधार पर जो है इस अर्थव्यवस्था का संचालन होता है। फिर पूंजीपति, उत्पादक एवं उपभोक्ता इस अर्थव्यवस्था के महत्वपूर्ण तत्व होते हैं। पूंजीपति, उत्पादक, उत्पादक मतलब जो उत्पादन करें, पूंजीपति जो पूंजी लगाने वाला होता है उसको बोलते हैं उपभोक्ता, जो उन वस्तुओं का उपभोग करता है उसको बोलते हैं उपभोक्ता। तो इस अर्थव्यवस्था के महत्वपूर्ण तत्व हैं। चलिए अब एक एक करके विशेषता को जानते जाएंगे तब ठीक रहेगा। सबसे पहली जो विशेषता है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की, उसको जान लीजिए, या स्वतंत्र अर्थव्यवस्था या बाजार अर्थव्यवस्था। अब आप क्लियर ये रखिए ध्यान में कि इसमें बाजार की जो शक्तियां हैं उसके आधार पर बाजार अर्थव्यवस्था कहलाता है ये, जिसमें आर्थिक क्रियाओं का नियंत्रण, प्रबंधन एवं निर्धारण बाजार की शक्तियों के आधार पर होता है। विशेषता में देखिए, पहला लाभ उद्देश्य, पहला लाभ उद्देश्य। तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में पहला जो उद्देश्य होता है वो लाभ उद्देश्य होता है। लाभ उद्देश्य मतलब प्रत्येक उत्पादक का उद्देश्य अधिकतम लाभ तथा उपभोक्ता अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करना चाहता है। प्रत्येक उत्पादक क्या चाहता है? अधिकतम लाभ कमाना चाहता है। उत्पादक मतलब जो उत्पादन करने वाला है। और प्रत्येक उपभोक्ता क्या चाहता है? तो अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करना चाहता है, मतलब जो भी वस्तु वो उपभोग करे उससे उसको अधिकतम संतुष्टि प्राप्त हो। दूसरा लिखा है सरकारी नियंत्रण। सरकारी नियंत्रण, तो इस अर्थव्यवस्था में सरकार का बिल्कुल भी नियंत्रण नहीं होता है। सरकार बिल्कुल भी नियंत्रण नहीं करती है इस अर्थव्यवस्था को। किसको? पूंजीपति अर्थव्यवस्था को या पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को सरकार नियंत्रित नहीं करती है। ठीक है। तीसरा है बाजारी शक्तियाँ। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में आर्थिक कार्यों के संचालन, आर्थिक कार्यों के संचालन का बाजार शक्तियों, मांग तथा पूर्ति के द्वारा संपादित हो। मतलब मांग और पूर्ति की जो सापेक्षिक शक्तियां उसके द्वारा इसका मूल्य का निर्धारण होता है। मांग बढ़ने पर मूल्य बढ़ जाता है और मांग में कमी होने पर मूल्य घट जाता है। इस प्रकार से तो बाजार की शक्तियों के आधार पर जो है इसका निर्धारण होता है। ठीक है, तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में आर्थिक कार्यों का संचालन बाजार की शक्तियों के द्वारा और मांग तथा पूर्ति के द्वारा संपादित की जाती है। क्लियर हो गया होगा। अब हम तीसरा चलते हैं। तीसरा पॉइंट ये कहता है कि चौ-, तीसरा पॉइंट में कीमत यंत्र, सॉरी चौथा पॉइंट है कीमत यंत्र। कीमत यंत्र मतलब ऐसी व्यवस्था के मुख्य यंत्र होते हैं। कीमत यंत्र मतलब ऐसी व्यवस्था के मुख्य यंत्र होते हैं। और चौथा है उपभोक्ता का प्रभुत्व। उपभोक्ता का प्रभुत्व मतलब ऐसी अर्थव्यवस्था में उपभोक्ता उत्पादन की दशा को निर्धारित करता है। उत्पादन की दशा को निर्धारित करता है क्योंकि उपभोक्ता अपनी आय को इच्छानुसार विभिन्न पहलुओं पर व्यय करता है। जो भी आय हो रही उपभोक्ता को अपनी इच्छा अनुसार वो व्यय करता है। ठीक है, तो ये आपको चार पॉइंट आपको याद रखना है। पहला क्या, सॉरी पांच पॉइंट है। पहला लाभ उद्देश्य, लाभ कमाना उद्देश्य होता है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में। दूसरा, सरकारी नियंत्रण नहीं होता। चौथा, बाजार की शक्तियों के द्वारा जो है ये आर्थिक आर्थिक कार्यों का संचालन होता है इस अर्थव्यवस्था में। और चौथा है कीमत यंत्र होते हैं। और पांचवा है उपभोक्ता का प्रभुत्व होता है, उपभोक्ता का प्रभुत्व होता है। तो उद्देश्य लाभ कमाना, सरकारी नियंत्रण नहीं होता, बाजार शक्तियाँ जो है मांग और पूर्ति की सापेक्षिक शक्तियों द्वारा, और चौथा कीमत यंत्र, और पांचवा उपभोक्ता का प्रभुत्व। ये चार पॉइंट पांच पॉइंट को आपको याद रखना है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। ये हो गया, इसमें केवल इसको इतना को याद रखना आपको, आर्थिक क्रियाओं का नियंत्रण, प्रबंधन और निर्धारण बाजार शक्तियों के आधार पर हो, बाजार अर्थव्यवस्था कहलाती है। ठीक है, मिश्रित अर्थव्यवस्था के बारे में अब समझ गए तो हम अब चलते हैं समाजवादी या केंद्र नियोजित अथवा नियंत्रित अर्थव्यवस्था के बारे में। ये वाला सेकंड पॉइंट। तो इसमें क्या होता है, ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें एक देश में आर्थिक क्रियाएं, ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें एक देश में आर्थिक क्रियाएं, उत्पादन, उपभोग, निवेश, विनिमय की क्रियाएं उस देश की सरकार द्वारा नियंत्रित एवं नियमित की जाती है। मतलब कहने का तात्पर्य है कि समाजवादी अर्थव्यवस्था जो होता है उसमें उपभोग, उत्पादन, जितने भी आर्थिक क्रियाएं होती है, उपभोग, उत्पादन, निवेश, विनिमय, वितरण, ये सारी क्रियाओं में सरकार का हस्तक्षेप होता है। सरकार उसको नियंत्रित और नियमित करती है, मतलब किस प्रकार से संचालन करना है उसको, ये सरकार के हाथों में होता है। तो ऐसी क्रियाएं हैं जिसमें आर्थिक, ऐसी आर्थिक क्रियाएं जिसका जिसका नियंत्रण एवं नियमन जो है सरकार करती है, इसका संचालन सरकार द्वारा किए गए साधनों के आधार पर निश्चित उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए किया जाता है। जिस प्रकार भारत में जिस प्रकार भारत में योजना आयोग यह निर्णय लेता है कि क्या उत्पादन किया जाए, कितनी मात्रा में उत्पादन किया जाए और उसका वितरण किस प्रकार से हो। हालाँकि अब योजना आयोग को जो है समाप्त करके इसके जगह में नीति आयोग का गठन कर दिया गया है, इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नीति आयोग का गठन कब किया गया है इसको आप ध्यान कर, दे करके गूगल से सर्च कर लीजिएगा, शायद 2014 में है, तो इसको विशेष ध्यान रखिएगा। नीति आयोग योजना आयोग को बदल करके नीति आयोग बनाया गया है, ठीक है, जहाँ पे योजनाएँ या नीतियों का निर्माण किया जाता है, इसलिए इसका नाम नीति आयोग रखा गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो समाजवादी अर्थव्यवस्था क्या होता है? तो समाजवादी अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसमें आर्थिक क्रियाओं का, आर्थिक क्रियाओं पर उस देश की सरकार का नियमन और नियंत्रण या नियंत्रण और नियमन होता है, नियंत्रण और नियमन। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में आर्थिक क्रियाओं पर बाजार की शक्तियों का, सापेक्षिक शक्तियों का नियंत्रण होता है, जबकि इसमें आर्थिक क्रियाओं पर उस देश के सरकार द्वारा जो है नियंत्रण एवं नियमी नियंत्रण किया जाता है, नियम नियमन किया जाता है। क्लियर हो गया। अब हम चलते हैं विशेषताएँ। विशेषताएँ क्या है? तो पहला है नियंत्रण, पहला नियंत्रण, दूसरा सामाजिक कल्याण। तो नियंत्रण किसका होता है? तो सरकार का होता है, सरकार द्वारा उत्पादन के साधनों पर पूरा नियंत्रण रहता है। दूसरा सामाजिक कल्याण, इस अर्थव्यवस्था का मुख्य उद्देश्य सामाजिक कल्याण को बढ़ाना है, सामाजिक कल्याण को बढ़ाना है। तीसरा है प्रतिस्पर्धा का अभाव। तो इस अर्थव्यवस्था में उत्पादन के साधनों पर सरकार का नियंत्रण होने के कारण, उत्पादन के साधनों पर सरकार का नियंत्रण होने के कारण प्रतिस्पर्धा का अभाव पाया जाता है। प्रतिस्पर्धा का अभाव मतलब इसमें कंपटीशन नहीं होता, सरकार का पूरा पूरा नियंत्रण है, मतलब सरकारी है समझिए, तो इसलिए इसमें जो है प्रतिस्पर्धा का अभाव होता है। और चौथा है आर्थिक असमानताएं, सॉरी आर्थिक समानताएँ। आर्थिक समानताएँ में क्या, तो इस अर्थव्यवस्था में उत्पादन के साधनों पर सामाजिक और सरकारी स्वामित्व होने के कारण समाज में धन का वितरण बहुत अधिक समान होता है, समाज में धन का वितरण बहुत अधिक समान होता है, आर्थिक समानताएँ होती है। और चौथा है शोषण का अंत, शोषण का अंत। तो इस अर्थव्यवस्था में उत्पादन के साधनों तथा उत्पादन पर सरकार का स्वामित्व होता है, जिसके कारण समाज, पूंजीपति और श्रमिक वर्ग में श्रमिक वर्ग में विभाजित नहीं हो पाता, जिससे श्रमिकों का शोषण नहीं हो पाता। मतलब सरकार जो है आर्थिक कल्याण के लिए उत्पादन कार्य करती है, सामाजिक कल्याण के लिए उत्पादन कार्य, इसमें सरकार का नियंत्रण होता है। तो कोई भी उत्पादन कार्य होता है तो वो श्रमिक वर्ग, पूंजीपति, इस प्रकार से अलग-अलग वर्गों में विभाजित नहीं होता है। सबके लिए एक समान नियम और सबके लिए एक समान उत्पादन कार्य किया जाता है, ठीक है।
इन शोषण का अंत। तो पाँच पॉइंट को याद रखना है। पहला नियंत्रण, दूसरा सामाजिक कल्याण, तीसरा प्रतिस्पर्धा का भाव, चौथा आर्थिक समानताएँ और पांचवा शोषण का अंत। और यही पॉइंट को अगर आप याद रखेंगे इन पॉइंटों को, तो अगर परीक्षा में आपका समाजवादी अर्थव्यवस्था और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था इस प्रकार से जब अंतर पूछा जाता है तो इन पॉइंट को याद रखने पर आपका अंतर का आधार भी अच्छे से बन जाएगा। ठीक है, जैसे नियंत्रण हो गया तो नियंत्रण में देखिए इसमें सरकार का नियंत्रण होता है, जबकि उसमें पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में बाजार का नियंत्रण होता है। तो ऐसे जो है एक एक टॉपिक को लेकर के आप जो है अपने विशेषता को, टॉपिक को जो लेकर के अंतर को भी क्लियर कर सकते हैं। फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था। मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या होता है? मिश्रित अर्थव्यवस्था का मतलब होता है मिला जुला, मिला जुला जिसमें सरकार का भी होता है और निजी क्षेत्र का भी होता है। तो चलिए पढ़ लेते हैं। मिश्रित अर्थव्यवस्था एक ऐसी अर्थव्यवस्था होती है जिसमें निजी तथा सार्वजनिक क्षेत्र दोनों का सह अस्तित्व होता है। निजी और सार्वजनिक क्षेत्र दोनों का सह अस्तित्व का मतलब निजी क्षेत्र का भी भागीदारी होता है और सार्वजनिक क्षेत्र दोनों मिल करके एक साथ काम करते हैं। दोनों के कार्य करने के क्षेत्र निर्धारित कर दिए जाते हैं। दोनों के कार्य करने की प्रणाली इस प्रकार होती है जिससे देश के सभी वर्गों के आर्थिक कल्याण में वृद्धि हो तथा आर्थिक विकास की गति तेज हो जाए। समझ में आ गया? मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या बोलते हैं? तो मिश्रित अर्थव्यवस्था का मतलब होता है जहां पर निजी और सार्वजनिक दोनों जो क्षेत्र हैं वो दोनों क्षेत्र मिल करके काम करें, तो ऐसे क्षेत्र को बोलते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था। मिश्रित अर्थव्यवस्था के नाम से जाना जाता है। इससे क्या होता है? तो आर्थिक कल्याण में वृद्धि होती है और आर्थिक विकास गति तेज होती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, इसकी विशेषताओं को देख लेते हैं। विशेषताएं जो है यहाँ पर दिया हुआ है। पहला, निजी तथा सार्वजनिक क्षेत्र का सह अस्तित्व। सह अस्तित्व का मतलब है मिला जुला प्रयास दोनों का। तो मिश्रित अर्थव्यवस्था में निजी एवं सार्वजनिक क्षेत्र साथ साथ पाया जाता है, दोनों क्षेत्रों को बराबर महत्व दिया जाता है। दूसरा लिखा है आर्थिक स्वतंत्रता। आर्थिक स्वतंत्रता, मिश्रित अर्थव्यवस्था में आर्थिक स्वतंत्रता होती है, परंतु यह पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की तुलना में कम होती है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में क्या होता है, पूरा जो स्वतंत्रता है वो पूंजीपति लोगों के पास, उत्पादकों के पास होता है, आर्थिक स्वतंत्रता होती है, लेकिन उसमें सरकार का नियंत्रण नहीं होता। लेकिन इसमें सरकार का नियंत्रण, मिश्रित अर्थव्यवस्था में सरकार का नियंत्रण होता है, लेकिन थोड़ा कम होता है, ठीक है, कम होता है, इसको याद रखिएगा। तो आर्थिक स्वतंत्रता, तो मिश्रित अर्थव्यवस्था में आर्थिक स्वतंत्रता तो होती है, लिखना है, लेकिन पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की तुलना में कम होती है, इतना आपको लिखना है, ठीक है। तीसरा जो है वो है आय और संपत्ति में विषमता का अभाव। आय और संपत्ति में विषमता का अभाव, तो मिश्रित अर्थव्यवस्था में पूंजी, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की तुलना में आय व संपत्ति में विषमता कम पाई जाती है। आय और संपत्ति में विषमता कम पाई जाती है। आय और संपत्ति में आय और संपत्ति में विषमता का अभाव, तो आय और संपत्ति में विषमता का विषमता कम पाई जाती है। विषमता का मतलब होता है एक प्रकार की कमी और वृद्धि। जैसे आय और संपत्ति में विषमता मतलब आप समझ सकते हैं जो निर्धन वर्ग है, जो गरीब वर्ग है वो गरीब ही रहा है, और जो अमीर है, जो पूंजीपति है वो और पूंजीपति बनते जा रहा है और अमीर बनते जा रहा है। तो ये हो रहा है विषमता, क्योंकि गरीब व्यक्ति और गरीब होते जा रहा है और पूंजीपति व्यक्ति और जो है अमीर होते जा रहा है, तो ये विषमता है। लेकिन यहाँ पे विषमता का अभाव पाया जाता है, सबके लिए एक समान जो नीति है वो बनाई जाती है, उत्पादन भी उसी प्रकार से होता है। चौथा है कीमत यंत्र। मिश्रित अर्थव्यवस्था में कीमत यंत्र ही उत्पादकों के निर्णयों को प्रभावित करते हैं। उत्पादकों के निर्णयों को क्या करते हैं? प्रभावित करते हैं। वस्तु उत्पादन के लिए आवश्यक साधनों की कीमतों को ध्यान में रखकर, आवश्यक साधनों की कीमतों को ध्यान में रखकर प्रायः स्वतंत्र रूप से आर्थिक निर्णय लेती है। पांचवा जो पॉइंट है वो है, यहाँ पर आ गया है, ये पांचवा पॉइंट आपको याद रखना है, मिश्रित अर्थव्यवस्था आर्थिक नियोजन। मिश्रित अर्थव्यवस्था वाले अनेक देशों में आर्थिक नियोजन को अपनाकर अपनी अर्थव्यवस्था को एक निश्चित दिशा में विकसित करने का प्रयत्न किया है। आर्थिक नियोजन मतलब इस मिश्रित अर्थव्यवस्था वाला जो भी देश है उसमें आर्थिक नियोजन को अपना करके अर्थ अपनी अर्थव्यवस्था को जो है विकसित करने का प्रयास एक निश्चित दिशा में किया गया है। ठीक है, अब हम चलते हैं आगे और समझते हैं इस साल जो प्रश्न परीक्षा में पूछे गए थे 2024 में, वो प्रश्न यहाँ पर है। ये सेट ए में पूछा गया था, सेट बी में भी था, सेट सी में भी था। केंद्रीकृत योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था और बाजार अर्थव्यवस्था में अंतर लिखिए। तो इसको हमको जानने से पहले आप इन पॉइंटों को याद करिए, अंतर का आधार। तो आपका जो है परीक्षा में हमेशा इन पॉइंटों को याद रखने पर आपका प्रश्न का आंसर इजीली बन जाएगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं नियंत्रण। तो केंद्रीय अर्थव्यवस्था, केंद्रीयकृत योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था जिसको हम क्या बोलते हैं, समाजवादी अर्थव्यवस्था के नाम से जानते हैं। तो इसमें इस अर्थव्यवस्था में मांग और पूर्ति पर सरकार का नियंत्रण रहता है, जबकि बाजार अर्थव्यवस्था में मांग और पूर्ति पर सरकार का नियंत्रण नहीं होता है। क्लियर हो गया। दूसरा, तीसरा, दूसरा है उत्पादन का उद्देश्य। मैं जो समझा रहा हूँ उसको थोड़ा ध्यान से समझने का प्रयास कीजिए। मांग और पूर्ति में सरकार का नियंत्रण होता है, इसमें मांग और पूर्ति में सरकार का नियंत्रण नहीं रहता, बस इतना याद रखना है आपको, ठीक है। इसमें क्या होता है, मांग पूर्ति के अनुसार नियंत्रित होता है, इस पर सरकार का नियंत्रण नहीं होता। तो केवल आपको याद रखना है कि मांग और पूर्ति पर सरकार का नियंत्रण होता है केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था में, जबकि बाजार अर्थव्यवस्था में मांग और पूर्ति पर सरकार का नियंत्रण नहीं होता। दूसरा है उत्पादन का उद्देश्य। उत्पादन का उद्देश्य तो इसका केंद्रीकृत योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था का उत्पादन का उद्देश्य जो है, मुख्य उद्देश्य क्या होता है, तो समाज कल्याण में वृद्धि करना होता है। जितना अधिक से अधिक हो सके तो समाज कल्याण में वृद्धि हो, इस उद्देश्य को ध्यान में रख करके उत्पादन कार्य किया जाता है। जबकि बाजार अर्थव्यवस्था का उद्देश्य क्या होता है, अधिक से अधिक लाभ कमाना होता है। उद्देश्य अधिकतम लाभ कमाना, मतलब अधिक से अधिक लाभ कमाना इसका उद्देश्य होता है। तीसरा है सरकार की भूमिका। सरकार की भूमिका तो इस में केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था में सरकार की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। सरकार सक्रिय भूमिका का निर्वहन करती है। सरकार क्या करती है, सक्रिय भूमिका का निर्वहन करती है। यहाँ पर लिखा है देखिए सक्रिय भूमिका का, इसमें सरकार की कोई भूमिका नहीं होती, प्रत्यक्ष भूमिका सरकार की नहीं होती है। किसमें, बाजार अर्थव्यवस्था में सरकार की कोई भूमिका नहीं होती, जबकि केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था में सरकार की भूमिका होती है। ठीक, तो पहला नियंत्रण, केंद्रीय योजनाबद्ध में सरकार का पूरा नियंत्रण होता है, जबकि उस बाजार अर्थव्यवस्था में सरकार का नियंत्रण नहीं होता। दूसरा उत्पादन का उद्देश्य, इसमें सामाजिक कल्याण में वृद्धि करना है उत्पादन का उद्देश्य, और इसमें क्या होता है, अधिकतम लाभ कमाना होता है। क्लियर हो गया। तीसरा भी हो गया कि इसमें सरकार की भूमिका होती है केंद्रीय योजनाबद्ध में, लेकिन बाजार अर्थव्यवस्था में सरकार की भूमिका नहीं होती। चौथा है विकास प्रक्रिया। इस अर्थव्यवस्था में विकास प्रक्रिया सरकार द्वारा बनाई गई योजना के अनुरूप चलती है। सरकार जो विकास या योजना बनाती है उसी के आधार पर जो है उस योजना को अमल में लाया जाता है, उस योजना के आधार पर कार्य किया जाता है। जबकि बाजार अर्थव्यवस्था में, इस अर्थव्यवस्था में विकास प्रक्रिया को बाजार की शक्तियों पर छोड़ दिया जाता है। ये बाजार की शक्तियों पर आधारित होता है बाजार अर्थव्यवस्था। पांचवा स्वामित्व, तो इसमें संपत्ति के निजी स्वामित्व पर सरकार का नियंत्रण रहता है। मतलब सरकारी संपत्तियां होती है, सरकार का नियंत्रण होता है। सरकार संपत्ति के निजी स्वामित्व की उच्च सी, उच्चतम सीमा का निर्धारण कर सकती है।
तो इसमें सरकार का स्वामित्व होता है और इसमें क्या होता है, तो इसमें संपत्ति, इसमें निजी स्वामित्व की मात्रा पर सरकार का कोई प्रतिबंध नहीं होती। ये निजी होता है, इसमें संपत्ति का स्वामित्व निजी हाथों में होता है, इसमें संपत्ति का स्वामित्व सरकार के हाथों में होता है, ऐसा भी आप लिख सकते हैं। क्लियर हो गया। तो पहला नियंत्रण, दूसरा उत्पादन का उद्देश्य, तीसरा सरकार की भूमिका, चौथा विकास प्रक्रिया और पांचवा स्वामित्व। ये पांच पॉइंट आप याद करके रखिए। परीक्षा में चार नंबर के प्रश्न इसी साल पूछे गए हैं और हो सकता है आने वाले जो प्र, जो ईयर है उसमें भी पूछे जाएंगे। 2019 में, सन 2019 में भी ये प्रश्न जो है पूछा गया था, केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था और बाजार अर्थव्यवस्था में अंतर। तो इस टाइप के प्रश्न जो है पूछे जाते हैं परीक्षा में। इसी में एक प्रश्न और आया था जो, जो कि आप देख सकते हैं सेट ए में है सत्रह नंबर में, वास्तविक अर्थशास्त्र और आदर्श अर्थशास्त्र में अंतर लिखिए। ये भी पहला ही चैप्टर का प्रश्न है। इसके बारे में भी मैंने पहले ही वीडियो बना करके आपको बताया हुआ है, जिसमें बोर्ड परीक्षा के सभी प्रश्नों का हल जो है दिया हुआ है, उसमें सारे क्वेश्चन का हमने उत्तर भी इस प्रकार से बना करके बताया हुआ है। तो आप नहीं देखे होंगे तो वीडियो को जा करके प्ले लिस्ट में देख सकते हैं, economics प्ले लिस्ट में मिल जाएगा। ठीक है, वास्तविक अर्थशास्त्र और आदर्श अर्थशास्त्र में अंतर को। अब हम यहाँ पर देखिए, केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था और बाजार अर्थव्यवस्था में अंतर स्पष्ट कीजिए। ये दोनों प्रश्न आया था, या तो आप इसको बनाते वास्तविक अर्थशास्त्र और आदर्श अर्थशास्त्र में अंतर को, या केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था या बाजार अर्थव्यवस्था में अंतर स्पष्ट कीजिए, इसको लिखना था, दोनों में से किसी एक को लिखना था। ठीक है, और प्रश्न कैसे आते हैं इसको तो मैंने बताया है अभी। समाजवादी अर्थव्यवस्था की विशेषताएं लिखे, मिश्रित अर्थव्यवस्था विशेषताएं, मिश्रित अर्थव्यवस्था और बाजार अर्थव्यवस्था में अंतर, मिश्रित अर्थव्यवस्था और समाजवादी अर्थव्यवस्था में अंतर। तो इस प्रकार की ये जो प्रश्न है आ सकते हैं। अभी जो प्रश्न आया था 2024 में वो आया था बाजार अर्थव्यवस्था और समाजवादी अर्थव्यवस्था में अंतर, जिसको हमने किस रूप में देखा, केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था और बाजार अर्थव्यवस्था, इसी को बोलते हैं पूंजीवादी। बाजार को क्या बोलते हैं, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है, पूंजीवादी। ठीक है, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के नाम से जाना जाता है इसको, और केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था को समाजवादी अर्थव्यवस्था के नाम से जानते हैं। तो आज के टॉपिक में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको सारा चीज़ क्लियर हो गया होगा। आप एक बार दो बार रिवीजन करके देखिए, वीडियो को आप बार बार देखेंगे तो वो चीज़ें जो है आपके दिमाग में बैठते जाएंगी और आपको समझ में आते जाएगा। तो कोई भी चीज़ को आप बार बार पढ़ेंगे तो वो चीज़ें आपके दिमाग में अनकॉन्शियस माइंड में चली जाती है। फिर आप जो है परीक्षा में बिना याद किए भी आप वहाँ पर लिख सकते हैं। जब चीज़ें समझ में आ जाती हैं तो चीज़ों को लिखना आसान हो जाता है। याद किया हुआ चीज़ भूलने की खतरा जो है भूलने की संभावना अधिक होती है, लेकिन जब समझा हुआ चीज़ जो होता है उसको लिखने में सुविधा होती है, उसको आपको बार बार जो है याद करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। आप एक बार परीक्षा में पढ़ के जाइए, सारा चीज़ आपको क्लियर हो जाएगा। तो आज के टॉपिक में बस इतना ही। नेक्स्ट टॉपिक में इसके आगे के जो पॉइंट है उसको लेकर के हम वीडियो बनाएंगे। मैं लगातार economics में जो नवबोध प्रकाशन का बुक है और प्रबोध प्रकाशन का बुक है, उन दोनों बुक के माध्यम से जो बेस्ट टॉपिक में जो बेस्ट है उन टॉपिक को उठा करके मैं आप लोगों के लिए इस प्रकार का वीडियो बना रहा हूँ, ताकि आपको दोनों पुस्तक में से जो सार है और जो चीज़ें आपको जल्दी समझ में आएंगी उन चीज़ों को लेकर के यहाँ पर स्टडी मटेरियल तैयार कर आपके लिए इस प्रकार से उपलब्ध कराने का प्रयास किया जा रहा है। साथ में एक ब्लॉग चैनल है जिसमें मैंने इसका जो पीडीएफ कॉपी है वो डाला हुआ है, आप उसमें जा कर के ये जो पढ़ाया हुआ हूँ उसका आपको पीडीएफ ब्लॉग के माध्यम से मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं पीडीएफ कॉपी वहाँ पर। मैं चैनल में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक अवश्य डाल दूंगा, आप उसमें क्लिक करके AP study commerce blogspot dot com के नाम से है, तो आप देख सकते हैं वहाँ पर जा कर के। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।